कबर भोपास से अपनों को बीजेपी अब मना नहीं पा रही है कमलनाथ से बीजेपी के पूर्व सांसद लक्ष्मी नारायन में ले जहां कमलनाथ से मुलाकात हुई है और जल्द ही यहां वो कॉंग्रेस का दामन थामते नजर भी आ सकते हैं बीसी के बड़े नेता माने जाते हैं लक्ष्मी नारायन अब हाल ही में लक्ष्मी नारायन यादव के बेटे सुधीर यादव ने बीजेपी से स्तीफा दिया था बड़ी और महतपूर्ट जानकारी आपसे साजा कर रहे हैं देखते देखते बीजेपी कितनी कमजोर होती जा कमला से मुलाकात के बाद जल्द ही कॉंग्रेस का दामन थाम सकते हैं लक्ष्मी नारायन अब ये भी जानकारी देदे कि OBC वर के एक कदावर नेता बड़े नेता माने जाते हैं लक्ष्मी नारायन यादव और हाल ही में उनके बेटे सुधीर यादव ने भी BJP से स्तीफा द तस्वीर exclusively आपको हम जी मद्यपरदेश 36 गड़ की स्क्रीन पर दिखा रहे हैं PCC चीफ कमलना से लक्ष्मी नारायन यादव की मुलाकात की वो तस्वीर है जो इस वक्ष्मी नारायन यादव का ये स्तीफा कहीं ना कहीं अब बीजेपी जो ताकत का अपना शौफ कर रही थी वो शौफ अब खत्म होता सा नजर आ रहा है बड़ा जख्म होता जा रहा है चुनावी वक्त में देखें एमपी में स्यासी तनाव है कुछ पता तो करो क्या चुनाव है फैसला जो कुछ भी हो मन्जूर ओना चाहिए इसको यह जंग भरपूर ओना चाहिए कट गई है उम्र सारी पत्थर तोड़ते तोड़ते स्यासी अविनातों में कोई नूर होना चाहिए और इसी में बटकते नजर आ रहे हैं मेल मुलाकात का दौर चल रहा है एमपी में नेताओं के बीच में तनाव बढ़ गया है क्योंकि मद्विदेस में चुनाव जो है बीजेपी में बगावा थम नहीं रही है चाहे बले ही दुश्मनों से हाथ क्यों ना मिलाना पड़ी यही बज है पी सी चीफ पूर मुक्षमांतरी कमलाज से इन तस्वीरों होने बीजेपी के अंदर बौक लाट लादी देखे पहले बीजेपी पार्टी चोड़ी सुधी यादब ने जो लक्षमी नारान यादब बीजेपी के पूर उसांसत के बेटे हैं उसके बाद बीजेपी समल पार्टी नाराइन तर्पार्टी ने पार्टी छोड़ दी अब देखे बीजेपी कुछ और कदम उठा पाती कि पूर्वसांसा लक्ष्मिनारण यादब और सुधी यादब की यह तस्वीर आ गई मुलाकात किसे कर रहे हैं कमल नाथ से जो देखे इस समय है बीजेपी के सब से वड़े स्यासी प्रतिद्वंदी हैं उनसे हाथ मिलाते नजर आ रहे हैं कुल मिलाकर यह बीजेपी के लिए मद्विदेश में कठिन वक्त नजर आ रहा है और जो एंटी इंगम ऐसी है वह और जादा बढ़ जाएगी क्योंकि पिछला बर्ग हितेसी का बीजेपी जो ब लगा है कहा कि नौफीज दी यादा मद्विदेश में बीजेपी में तबज्व नहीं मिल रही है तो कुल मिलाकर बीजेपी के अपने पराय हो रहे हैं और सियासी उन्हें भविस्की चिंता सता रही है क्योंकि बीजेपी में दूसरी पार्टी से आए नेताओं को इसकदर प्तवच्च यो मिल रही है कि उनके अपने नेता देखेए बहाँ पर अभाव महसूस कर रहे हैं कुल मिलाकर बीजेपी के तवाम दिख्व नेता रंडी थी वनी थी हाउस में वो रंडी थी काम नहीं आए है बीजेपी के नेताओं से छोड़ कर दूसरी पार्टी के नेत ठीक नहीं है वो भी सरकार यदी बरकरार रखनी है तो और यदी पिच्छा बार्ग विरोधी यदी वीजेपी पर आरोप लगने लगे तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि कितनी बड़ी दिकत बढ़ सकती है देखिए एक लाइन है बीजेपी अपनों को नहीं मना पा रही है ये कहना कता ही ठीक गलत नहीं होगा क्योंकि बीजेपी ने दिग्गत नेताओं को जिम्मेदारी सौपी के वो नाराज नेताओं को मनाएंगे लेकिन वो मनाने के लिए जा पाते उससे ठीक पहले नाराजगियों ने बीजेपी को बाय बाय कर दिया और अपका मलास से पहले ही कहा कि एक रंडीती तयार करने की कोशिश की जाती है लेकिन इतने में एक और जटका लग जाता है अब ऐसे में ये खामियाजा कैसे बुपता जाएगा और इस जखम को कैसे भरा जाएगा क्योंकि बैठे बिठाए कॉंग्रेस कहीं ज़ादा मजबूत होती नजर रही है अब क्हामियाजा होगा तो वी्जेपी का होगा क्योंकि वह सत्ताधारी है कॉंग्रेस पार्टी बाहरे काम की बात इसके बाद तत्का आप देखेंगे तो नाराइंटे और नाराज हो गए और अब एक और खबर आ रही है कि सैडोल से एक वीजेपी नेता ने इस्तीपा दे दिया एक और नई खबर आ रही है कि सुसनेर से भी एक नेता नाराज हो गए है उन्होंने इस्तीपा दे दिया फिलाल तो बीजेपी के लिए अपने अर्चन बन रहा है ये सियासी बाच्छी बाद में होगी पहले तो बात ये है कि परिबार में कलय मच गी है बीजेपी में और जो दिगज नेता है जो एक सूतर में बादने की बात कहते हैं बीजेपी के क्या आपो समाल नहीं पा रहें अपनों को और दूसरी बात ये है कि ये जो अपने है वो कितना गती रोध लाएंगे ये अंदाजा यदि आपको जानना है या लगाना है 2018 के लिए बिल्कुल सही का आपने क्यूंकि इतियास भी उठा कर देखना बेहत जरूरी है यहां पर बहुत शुक्रियार प्रमूत ये इंदोर रेफर कर दिया गया है फिलहाल पुलिसस मामले में जाच कर रही है तो आम जनता कैसे खुद को सुरक्षित महसूस करे खुलियाम बदमाशों में बेखौफियत नजर आ रही है शिक्षक को गोली मार दी गई जबडे में गोली लगिया और फिलहाल गंभी रसती मे इंदोर रेफर किया गया है फिलहाल पुलिसस मामले में जाच कर रही है तो देखे बड़ी खबर आपसे साजह कर रहे हैं शिवराज में बदमाशों के होसले कितने जादा बुलंद हो चले हैं ये आप खुद समसकते हैं शिक्षक को गंबीर आलक में इंदोर रेफर कर दि लेकिन यहाँ पर जो शिक्षक शिक्षा देने का काम करता है उसको सरे रहा गूली मार दी जाती है सवाल ये कि आखिर सुरक्षा के जो दावे किये जाते हैं किस तरह के दावे हैं कमल सोलंग के इज़ी मीडिया समवादा था हमारे साथ फूल लाइन पर जुड़ गए हैं कमल बदमाशों के होसले बुलंद कितने ही ये साफ नजर आ रहा है शिक्षक की हालत भी जानेंगे और मामले में क्या कारवाई की जारी है जांच में क्या कुछ सामने आ रहा है कौन थे ये लोग ये तमाम जानकारिया आपसे लेंगे कमल मेरी आवाज आप तक पहुचवा रही है चले फिर से संपर्क साथने की कोशिश करेंगे लेकिन ये बड़ी और मैतुपूल जानकारी आप तक हम पहुचा रहे हैं शिवराज में शिक्षक सुरक्षित नहीं है आम जनता सुरक्षित नहीं है सरे रहा गोली मार दी जाती है शिवराज में कहा जाता है कि अपराज को कम किया गया है लेकिन कैसा कम किया गया क्या सर्फ कागसों पर ग्राफ घटा दिया गया सवाल ये खड़ा होता है कि लगातार कहा जाता कि अपराज को कम करने का काम किया गया है लेकिन ये काम आखे कौन सी दिशा में हुआ है या आप भी समझ सकते हैं जो एक शिक्षक को ऐसे गोली मारी गई जो जबड़े में गोली लगी गंबी रिस्तती में उसे इंदोर रेफर किया गया इलाज जारी है फिलहाल पुलिस इस मामले में जाच कर रही है